नमस्ते दोस्तों स्वागत है आप सबको ख्लासी मार्केट में तो चलिए देखते हैं कल याने की फ्राइडे के दिन हमारे निफ्टी बेंक निफ्टी में क्या लेबल रहना चाहिए और क्या ट्रेडिंग प्लान आ चाहिए और दोस्तों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है लाइक कर दो यार अजकल 500 लाइक तो कर ही दो और अगर आपने अभी तक मेरे फ्री वाले टेलीग्राम चैनल जॉइन नहीं किया जल्दी से जाईए नीचे डिस्के समने लिंक के क्लिक करके जॉइन कर लीजिए क्योंकि दोस्तों वहां पे लाइग मा किये जल्दी से जाके नीचे डिसके लिंक करके जॉइन कर लीजिए जैसे कि आप देख सकते हैं आज मैंने अपने फ्री टेलीग्राम चैनल पे निप्टी बेंक निप्टी का लेबल बगरा सबकूर सुबह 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 दे दिया था जो की बहुत ही इंपोटन होता है ब 500-500-400-400 पॉइंट हम प्रॉफिट करते हैं उसके बाद आप देख सकते हैं मैंने अपसाइड का लेबल दिया कि 35,744 ब्रेक करेगा तो ही बाय करने के लिए आप देख सकते हैं जो लेबल दिया था एक्जाक्ली मार्केट है टच किया डाउन डाउन बिलेंड एक एन डाउ जाएगा बोलके बोला था और exactly same to same market react किया चलिए देख लेते हैं दोस्तों अगर आपने अभी तक जोइन नहीं किया हैं क्यों देर कर रहे हैं जाए जोइन कर लिए चलिए बेंग निप्टी कर क्या हो सकता है अभी देख लेते हैं बहुत ही simple हमारा view बनना चाहिए देखि सकते हैं देखिए मैंने नीचे का जोण चेंजी नहीं कि आजमार्थी टोपन हुआ exactly वही जोण को टच किया उपर चला गया राइट तो simple अच्छा कासा एक support जोण है और यह तो अच्छा कासा एक resistance जोण है राइट तो 35,849 के उपर जाने के बाद ही हम buy करेगे target रहेगा ह हमारा 36,280 तक क्योंकि आप देख सकते हैं यहां पर जो है अच्छा कासा resistance है प्राइस आप देख सकते हैं यहां से बार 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 यहां से गिर रहा है नीचे तो यह अच्छा कासा resistance जोण है राइट तो आपको trending markup देखने के मिलेगा जब 36,200-300 break करने के बाद लेकिन कल के लिए हमारा plan 35,849 break करने के बाद हम buy करेंगे राइट I hope को समझ में आगया sell कप करना है देखी sell आपको 35,427 break करने के बाद ही sell करना है आपको 100-200 point का momentum देखने को मिल जाएगा क्यों क्योंकि आप देख सकते हैं यहां पर जो है अच्छा कासा resistance zone राइट प्राइस यहां आप देख सकते हैं प्राइस यहां पर breakout दिया और आप देख सकते हैं आज magic आप देख सकते हैं यहां पर प्राइस यहां से ब्रेक आउट दिया फिर घूम पिर के आया जो मैं जोन रहो करका रखा था support zone आज market open हुआ दोस्तों यहां पर touch किया again चला गया सारे सब कुछ में free telegram channel पर share कर लेता हूँ जोन बगर आप खुद सीख सकते हैं दोस्तों learning कर सकते हैं तो यहां से market उपर चलाया simple सी बात है माई 35,427 के नीचे आपको sell करना पड़ेगा क्योंकि अच्छा कासा यह बन गया resistance यह बन गया again support तो अगर इकल टूटेगा तो sell करना यह अगर उपर जाएगा तो buy करना है clear होगे आपको चलिए वीडियो को like कर दीजे चलिए देखते हैं निप्टी निप्टी में हम क्या कर सकते हैं देखिए निप्टी में बहुत simple सा भी हुए कल मैंने बता कर रखा था कल मैंने यह बोला था कि नहीं बोली है 16,000 से 650 का call put को sell कर दीजेगा अच्छा खासा profit मिले क्योंकि call put दोनों 0 होगे इस market के range में रहे गया market राइट तो चलिए कल हमारा प्लान के रहा है चाहिए देखिए simple हमें sell कप करना है पहले देख लेते हैं कल अगर फ्लेटी पी तोड़ा gap down उपनी हुआ 16,587 ब्रेक करने एक बाद आपको sell करना है क्योंकि आप देख सकते है यह जो zone में draw करके रखा हो न यह आप देख सकते हैं one यहाँ पे एक resistance बना यहाँ पे दो बार resistance बना यहाँ पे तीन बार resistance बना तो कल अगर gap down उपनींग होके 16,587 के आज पास आगे एक green color का candle बनाता है 15 minute का अब buy कर सकते हो क्यों क्योंकि देख सकते हैं अच्छा कासा resistance था market ने breakout दिया कल यहाँ तक retest करने आ सकता हैं यहाँ से again एक ऊपर का bounce आपको देखने को मिल सकता हैं इतना हो गया पहला point second point हमारा क्या रहेना चाहिए अगर market थोड़ा gap down उपनींग हुआ और 16,587 को तोड़ दिया तो ही जाके sell करेंगे क्योंकि यह एक resistance था यहाँ पर यह support बना यह area लेकिन support को hold नहीं कर पाया market और नीचे तोड़ दिया राइट I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया ठीक है अब buy कप करना है दिखें buy अगर समझ लीज आप एक risky trader है तो buy कप करना आप देख सकते हैं यहाँ पर निप्टी नाच कंटेंस लोर लो बनाया और यहाँ पर जो red color का trend line में ड्रौ कर रहे हैं आप देख सकते हैं यहाँ बार बार resistance पेस करना है यह प्रेंडन को touch करना है price नीच तो कल अगर flat opening होके 16,650 के उपर निकलना चालू करता है मतलब यह trend line यह तोड़ देगा और उपर निकलना चालू करता है तो जागा आप buy कर सकते हैं मैं level बगरा देदूगा डोंट आरी लेकिन 16,770 के उपर यह आपको buy देखने को मिलागा क्योंकि यह अच्छा खास है कि resistance donate I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया तो चले दोस्तों मिलते हैं कल के वीडियो में अपने में पर बहुत बहुत सारे प्यार दीजिए वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को subscribe कर दीजिए आपको genuine लगा फीकिने को कुछ मिला की नहीं और मेरे अगर update को live market में आप कर लीजिए thank you so much take care bye and see you